मित्रों, Mahabharat का वह Chakravyuh जिसे कौरवों ने Pandavas के लिए बनाया था और जिसमें अभिमन्यु की मौत हो गई थी, एक ऐसा Chakravyuh जिसे Pandavas में सिर्फ अर्जुन को ही भेदना आता था, जिसे भेदने के लिए अर्जुन ने बहुत ही ज्यादा अभ्यास भी किया था। मित्रों, आपको जानकर आश्चर्य और गर्व होगा कि हमारी एएसआई की टीम ने वह जगह ढूंढ निकाली है जहां अर्जुन इस Chakravyuh भेदन विद्या का अभ्यास किया करता था। वह Chakravyuh आज भी उस स्थान पर बना हुआ है जिसे देखकर आपको यकीन हो जाएगा कि यह वही Chakravyuh है जिस पर अर्जुन अभ्यास किया करते थे। इस पर एएसआई और इतिहासकारों ने काफी रिसर्च की और जो बात सामने आई वह काफी चौंकाने वाली थी। आखिर किस जगह पर मौजूद है यह Chakravyuh? आखिर इतिहासकारों ने इस Chakravyuh के बारे में क्या कहा? इन सारी बातों को जानेंगे आज की इस वीडियो में। नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं mysterious Hindu TV channel. Video में आगे बढ़ने से पहले एक बार सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा हर हर महादेव। मित्रों, Himachal Pradesh के Hamirpur जिले के Rajnaun में Pandavas द्वारा निर्मित Chakravyuh आज भी है। पूरे भारत में कुरुक्षेत्र के अलावा Hamirpur के Rajnaun में Chakravyuh की रचना की गई थी। Pandavas ने अज्ञातवास के दौरान Rajnaun में Chakravyuh का निर्माण अभिमन्यु को Chakravyuh भेदने की शिक्षा देने के लिए किया था। Pandavas द्वारा निर्मित Chakravyuh को देखने के लिए लोग दूर-दूर से यहाँ पहुँचते हैं। करीबन 5000 साल पहले Mahabharat काल में Pandavas ने अज्ञातवास के दौरान अपना कुछ समय Himachal Pradesh में भी गुजारा था। इस बात के सबूत Himachal Pradesh के हर जिले में देखने को मिलते हैं। Himachal Pradesh के Hamirpur जिले के Rajnaun में भी Pandavas ने आधा समय बिताया था। Pandavas ने अपने अज्ञातवास के दौरान सैकड़ों मंदिरों का निर्माण किया था, जिसके प्रमाण Rajnaun में मिलते हैं। इतिहासकारों ने जब Hamirpur Rajnaun में स्थित पत्थरों का यह Chakravyuh देखा, तब इसे Mahabharat के ग्रंथों से मिलाया गया और तब यह स्पष्ट हो गया कि यह वही Chakravyuh है जिसका निर्माण Pandavas ने अज्ञातवास के दौरान यहाँ पर किया था। इतिहासकारों ने यह भी कहा था कि अज्ञातवास के दौरान अर्जुन ने यहाँ पर रहकर इस Chakravyuh का पूरा ज्ञान प्राप्त किया था। इसके लिए उन्होंने पत्थर को जमीन से ऊपर की ओर उकेरते हुए Chakravyuh की रचना अपने अभ्यास हेतु तैयार की थी। इसमें यदि गौर से देखा जाए तो अंदर जाने का रास्ता साफ नजर आता है, लेकिन बाहर निकलने का रास्ता पता नहीं चलता। Rajnaun में विशाल Naun का निर्माण Pandavas द्वारा पीने के पानी के लिए किया गया था, जो आज भी इसी स्थान पर देखा जा सकता है। मौजूदा समय में इसी Naun से विभिन्न गांवों के लिए पेयजल मुहैया करवाया जाता है। यही नहीं, Rajnaun में Pandavas द्वारा बनाए गए मंदिर में आज भी पौराणिक काल के बहुत बड़े-बड़े पत्थर और शिलाएं देखी जा सकती हैं। मित्रों, ऐसे ही कई और भी Mahabharat के प्रमाण भारत के विभिन्न हिस्सों में आज भी विद्यमान हैं।
मित्रों, आप लोगों का इस Chakravyuh के बारे में क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से जरूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए वीडियो को एक लाइक, एक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य प्रेस करिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। वीडियोस देखने के लिए धन्यवाद।